नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ डीओई का एक सर्कुलर और इस सर्कुलर में आप देखेंगे अपनी Annual exam की date sheet 9th और 11th class के बच्चे, आपके Annual exam की date sheet और गाइडलाइंस, किन गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है और आपकी एनुअल date sheet कौन सा एग्ज़ाम Term 2 का कब होने वाला है उसके बारे में जानकारी। तो बेटा देख लेते हैं इस सर्कुलर को। सबसे पहले यहाँ पर दे रखी है आप लोगों की टाइमिंग बेटा Annual exam की, और आपकी टाइमिंग यानी कि मॉर्निंग जनरल शिफ्ट के स्कूल के लिए टाइमिंग होने वाली है आपकी साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, यानी कि सभी गर्ल्स का जो पेपर होगा या मॉर्निंग शिफ्ट का या कॉएड विद्यालयों का जो पेपर होगा वो होगा साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह। और इवनिंग शिफ्ट की जो स्कूल हैं उनका पेपर का टाइम होगा दो बजे से लेकर के चार बजे तक। ठीक है बेटा, ये तो था आपकी एग्ज़ाम टाइमिंग के रिगार्डिंग। आप देख लेते हैं ये बाकी चीज़ें इनविजिलेटर्स की हैं, इनसे बेटा आप लोगों को कुछ नहीं लेना देना, लेकिन हाँ जो आपको लेना देना है वो ये है कि 120 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा, यानी कि दो घंटे का पेपर आपका होगा, जिसको कि यहाँ पर आप अपने टाइम से भी देख रहे हैं कि साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, इसका मतलब दो घंटे आपको दिए जाएंगे। ठीक है बेटा, ये हेड ऑफ स्कूल के लिए है बेटा, इसकी भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। जर्नल डिस्ट्रीब्यूशन इंचार्जेस के लिए ये, अ, इंस्ट्रक्शंस हैं, इसकी भी आपको ज़रूरत नहीं है। ये बाकी चीज़ें जो यहाँ पर दे रखे हैं इसकी भी बेटा आपको ज़रूरत नहीं है, वो सब स्कूल्स के लिए है। आपको ज़रूरत है आपकी date sheet की। तो बेटा ये है आपकी date sheet, यानी कि ग्यारह तारीख को ग्यारह अप्रैल से बेटा आपके पेपर शुरू हो रहे हैं और सबसे पहले 9th class का सोशल साइंस और 11th class का फिज़िक्स और ज्योग्राफी है। बारह तारीख ट्यूसडे को 9th का कोई पेपर नहीं है, 11th का फिज़िकल एजुकेशन है। और मोस्टली स्कूलों में जहाँ पर फिज़िकल एजुकेशन के साथ पेंटिंग भी है तो पेंटिंग का एग्ज़ाम भी फिज़िकल एजुकेशन के साथ ही होता है। तो जहाँ तक है आप लोगों का फिज़िकल एजुकेशन बारह तारीख को होगा। वो हर पर्टिकुलर स्कूल पर डिपेंड करता है कि वो कब कंडक्ट कराएंगे, लेकिन मोस्ट ऑफ स्कूल्स क्या करते हैं, फिज़िकल एजुकेशन के साथ ही पेंटिंग का एग्ज़ाम भी लेते हैं। तेरह तारीख को बेटा आपका नेचुरल साइंस का है और मैथ्स का पेपर है। सोलह तारीख को बेटा आपका मैथ्स का और इकोनॉमिक्स का पेपर है। अठारह तारीख को बच्चे आपका टेंथ का इंग्लिश का और ट्वेल्थ का पॉलिटिकल साइंस और बिजनेस स्टडी है।
उन्नीस तारीख को बेटा 11th क्लास का इंग्लिश का पेपर है, टेंथ का कोई एग्ज़ाम नहीं है। बीस तारीख को बच्चे 9th क्लास का होने वाला है संस्कृत, उर्दू और पंजाबी का, और 11th क्लास का होने वाला है संस्कृत और बायोलॉजी का। इक्कीस तारीख को बच्चे 9th का कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन 11th का है हिंदी इलेक्टिव। बाईस तारीख को 9th क्लास का हिंदी का एग्ज़ाम है और 11th क्लास का होम साइंस का एग्ज़ाम है। तेईस तारीख को अब टेंथ के पेपर बेटा देखो बाईस को ही ख़त्म हो गए हैं ना, बाईस के बाद टेंथ क्लास का कोई भी पेपर नहीं है। सॉरी मैं बार बार टेंथ बोल जा रही हूँ, 9th क्लास का कोई पेपर नहीं है। तो 9th क्लास के पेपर ग्यारह से बाईस तक हैं और 11th क्लास के तेईस और पच्चीस में भी सोशोलॉजी और अकाउंटेंसी, केमिस्ट्री, हिस्ट्री का एग्ज़ाम है। तो बेटा ये है आपकी Date sheet, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब इसके बाद टाइमिंग के बारे, बारे में बेटा आपको पता चल गया है कि दो घंटे का आपका पेपर होगा, चालीस नंबर का पेपर होगा, Annual exam है ये। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है कि आपकी जो एग्ज़ाम की ड्यूरेशन है वो आपके एग्ज़ाम पेपर पर भी दे रखी होगी, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। और इसके अलावा आपको पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे क्वेश्चन पेपर को रीड करने के लिए। तो दो घंटे का आपका पेपर है और उस दो घंटे से पहले पंद्रह मिनट पहले आपको आपका एग्ज़ाम पेपर दे दिया जाएगा। ये जानकारी थी आप लोगों के लिए जो ज़रूरी थी। तो बेटा आशा करती हूँ आपको video अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। मेरी video को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और बेटा इसी के साथ अगर आप shikshapravah पे नए हैं, आपने शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो बेटा शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब ज़रूर करें।